जान कीजिए, कहते हैं, एक बार की बात है, एक बार एक धील था, पस्वों को मार करके अपना जीवन यापन करता था, घर में दो फुत्र पत्निया थी, और वह भी जंगल में गया, आज उन्हें मारने के लिए, पुरू पुरू द्रोव नाम का यह भील, वन में गया, और वन में बैठा था, बैठे बैठे सुबस से सांज हो गई, घर से जलका पात्र ले करके चला था, और चूरुमा घर से बना कर चला था, सांज दर कोई पसू नहीं आए, किसी को मारान मार नहीं पाया, मन में विचार आया कि जब मैंने किसी को नहीं मारा, तो मैं फिर इस पसू को बेचूँगा नहीं, कोई धन आएगा नहीं, तो हमारे बच्चे भोजन क्या पाएंगे, बच्चे भूखे सो जाएंगे, इस भाव से वह घर नहीं नहीं, पसू पक्षी तालाब में जल पीने तो आते ही आते ही, लेकिन शिंगादी भी आते ही, इस भाव के कारण उस तालाब के किनारे एक ब्रिक्ष था, उस तालाब के किनारे उस ब्रिक्ष पर चड़ गया, और शिवक्र पासे वह ब्रिक्ष विल्व का ब्रिक्ष था, बेल पत्ते का वहाब रिक्ष द्यान दीजिए इदर दिल बंके प्रिक्ष पर बैट गया और अट्रापत्री का प्रथम प्रहर आरंब लगोंगे चूर्वा खाया नहीं चुकि मत में क्या विचार था आज मेरे बेटे तो कुछ खाये नहीं होंगे पानी तक नहीं पिया क्यों चुकि हमारे बेटे भूखे रहे हों और ऐसे विचार करकर के करकर के बैठा ही था कि एक हिर्णी वहाँ से पार हो रही था जैसे ही हिर्णी को देखा अपना धनुस्तीर तैयार किया बेल के बिक्ष में बैठे बैठे जैसे ही धनुस्तीर तैयार किया बेल के कुछ पत्ते तूट करके उसी बिक्ष के नीचे एक शिविलिंग था उसके उपर उल्टे होकर गिर गया थोड़ा सा सदा जो पानी का पात्र था उससे थोड़ा जलभी श्रिलिंग पर गिर गया सद करके जैसे ही तीर चलाने लगा सत्यूक की कथा है जैसे ही तीर चलाने के लिए तैयार हुआ उस हिरने ने कहा सुनो भील तु मुझे माड़ना नहीं भील ने कहा क्यों चुकि सत्य युग में पसु पक्षी भी बोलते थे त्रेता युग में भी पसु पक्षी बोलते थे इसका प्रमान है जटायूश भगवान ने बात की लेकिन द्वापर यूग में स्रीवलभत्रजी के श्राप के गारण पसुपक्षी बोलना बंद करते हैं कहते हैं, भील ने कहा मैं तुम्हें क्यों ना मारू, मैं तुम्हें मारूंगा, तुम्हारे शरीर को बेच करके, चम्रे को बेच करके, मेरे पुत्र जो भूखे सो रहे हैं, उनका जीवनी आपनों होगा हिरन ने कहा, हिरनी ने कहा, मेरे भी चार पुत्र हैं, मैं अपने बच्चों को दूद पिलाने जा रहे हैं, तुम मुझे मार ना, लेकिन जिस प्रकार तुम्हारे बच्चे भूखे हैं, उस प्रकार मेरे भी तो बच्चे भूखे, इसलिए तुमसे मैं बच्चन देती कि मुझे अभी दो छोड़ो दो मैं अपने बच्चों को दूद पिला करके तुमारे पास स्वयम आ जाओंगी भील ने कहा मुझे मुर्ख बना रही हूं सुबह से साम तक में बैठे बैठे समय बीत गया सुबह से संध्या हो गई अभी तक कोई जानवर वजी नहीं मिला जि यदि मैं अपने बच्चन पर ना टिक पाओं यदि मैंने अपना बच्चन तोड़ दिया तो मुझे बहर डंड मिले शिव कुरान कहती है बहर डंड मिले जो ब्रामन होते हुए भी संध्यान करता हो हिरन कहती मुझे बहर डंड मिले जो ब्रामन होते हुए वेदों को वेदों का व्यापार करता हो हिरनी कहती मुझे बहर डंड मिले जो पति प्रता इस्तरी होते हुए भी देह व्यापार करती हो कि उजे वह डंड मिलना चाहिए सईयों से भील सुबह से संध्या तक सुबह से लेकर संध्या तक विचारा भील प्यासा भूखा था मन में दया आ गई और दया के कारण वह भीले हिरने को जाने दिया और मन में क्याल आया कि कम से कम चलो कोई बात नहीं दूसरा कोई जानवर आये है द्यान दी जी यह कथा सुनने बहुत जरू गई शिवराप्त्री आ रहे हैं यह से लिए कहते हैं जब जब वह हिरनी चली गई तो थोड़ी देर के बाद रात्री के दूसरे प्रहर में एक हिरन आया वह हिरन इस हिरनी का पती था बील ने पुनाया तीर धन उसको साधा और जिस प्रकार प्थम प्रहर में बेल के पत्ते तूटकर गिरे वही बेल के पत्ते साधने में फिर भगवान उश्रीव के वोपर उल्टे गिर गए और थोड़ा सा जल भी गिर गया जैसे हिर साधा हिरन ने कहा रही रुख जाओ भी तू मुझे मार देगा तो मैं अपने पुत्रों का अंतिन दर्शन नहीं कर पाऊंगा इसलिए मेरी बात मानो मेरे चार चार पुत्र है एक बार मैं अपने पुत्रों का दर्शन तो करके आओ यदि मैंने अपने पुत्रों का दर्शन न किया तुझरा सोच तुझ यहां मर जाए और तेरे पुत्र भूखे प्यासे बैठे रहे तो क्या गती होगी के ते भील के मन में दया आ गई और दया के कारण भीले ले उस हिरन को भी जाने देगा हिरन ने कहा मैं आऊं का रात्री का तीसरा प्रहर लग गया वह जो पतम हिरन नहीं आई थी अब तीसरे पहर में उसकी बहन आई बिद्वा है हिरन मर चुका है उसका बच्चे मारे जा चुके हैं शिंगों ने खालिया अकेले ही है और किसके पास रहती है अपनी बहन के पास प्रात्री के तीसरे प्रहर में उस भील ने देशे ही पुनाई अपनी को देखा और वही क्रिया हुई बेल के पत्ते तूटे और नीचे संयोग से जो शिवलिंग था उसमें पुनाई गिरे और गिरने के बाद थोड़ा जल फिर गिर गया हिरने ने कहा अरे तुम मुझे मार देगा मैं वैसे भी बिद्वा हूँ अकेले हूँ मर जाओं की तुम्हारे बच्चों को मेरे मरने के कारण मेरे देख को बेचने से तुम्हारे बच्चे यदि भूखे नहीं रहेंगे तो इससे बड़ा सवभाग ये कोई नहीं है लेकिन जानते हो मैं माँ हूँ माँ होने के नाती मुझे बच्चों का प्रेम बच्चों का बात सलने पता है मेरी बहन रात इसके एक प्रहर से दूसरा प्रहर तीसरा प्रहर लग गया अपने चार बच्चों को खोज रही है करप्या करके मुझे उन बच्चों को खोजने उनके खोजने के बाद, उनके मा को देने के बाद, मैं तुम्हारे पास उन्हें आए। बेल के पत्ते तोड़ तोड़ के नीचे फेकते रहा और बेल के पत्ते कहां गिरते रहे। बगवान शिवशिव पट्र हो बघवान शिवशिव के ऊपर वो बेल पत्ते किरते रे सैयों, सैयद, तीनों, हिरन, कहां पहुंच गए? अपते चारों पुत्रों के पास पहले हिरनी ने दूट पिलाया बच्चों चो कहने लगे देखो अब इनका ध्यान रखना मैं तो जा रही हूँ और कभी वापस नहीं आँ सारी बात कहीं तो इरट के पती ने कहा रही उस भील को तो मैंने भी आने के लिए कहा है हिरनी के बहने का मैंने भी कहा है और सत्यू के कारण सत्यवादी हैं मिठ्या नहीं बोल सकते हैं इसलिए हम तो तीनों जाएंगे हमारे बच्चों का क्या होगा चारों बच्चों ने कहा कि हम भी साथ चलते हैं कितने हो गए साथ हो गए ये साथ हो मिल करके रात्री का चौता प्तहर लगए और सईयोग से वह शिवरात्री का दिन ने था रात्री का चौता प्तहर लगए और साथों हिरण दोनों हिरणी, एक हिरण और चारों बच्चे जब महाँ भील के पास आए तो भील के मन में दया आ गई कि धन्य हो एक के बदले साथ आए हैं भील ने वहां से अपना धनुस बाण फेका और जल का जो पात्र था उसे जमीनी पर फेका सैयों उसे वह जल की धार भगवान उसे उपर गिरी उतरने लग गया उतरने के क्रम पे पैर फिसला दाल पकड़ने का प्रयास किया बेल के पत्ते भी भगवान शिव के उपर गिरे और गिरा तो मस्तक शिवलिंगे के उपर जाकर गिरा जैसे ही मस्तक शिवलिंगे के उपर गिरा माथे पर चोट लगी रक्त की धार निकली और भगवान महादेव प्रसंद्न हो करके इसी समय प्रकट हो गए बोले संकर भगवान जैने भगवान महादेव प्रकट हो गए और भगवान महादेव ने देखा भील उठो और भगवान महादेव ने भील के मस्तक परहाथ रखा विचारा भीर रोने लग गया मैं इतना बड़ा पापी जीवन पढ्यंत पस्वों को मारते रहा उनके परिवार को नतवर्ष्ट रश्ट करते वे उनके परिवार को खंडिट करते वे मैं अपने परिवार का लालन-पालन करते रहा महादेव आज आप मेरे श्रिम माया से आज तेरे पास मैंने तीन बार व्यवस्थाएं बेजी लेकिन तेरी करुना और दया से मैं प्रसन्न हूँ या हिरन और कोई नहीं सब मेरी माया है मैं प्रसन्न हूँ तुम्हारे अपर भील कि तुम्हारे भीतर भी दया मंता करुणा भी राजमान है भील कहने लग गया मेरे पुत्र भूखे है मैं जीवन पर्यंत के वल यही पाप करते रहा भगवान महादेव कहने लग गये भील मैं तुम्हें आश्रवात देखा हूँ कि जो भी शिवरातरी का भृत करेगआ और इस भृत में तुम्हारी कता नहीं सुनेगा उसे शिवरातरी भृत का कोई फल प्राप्त नहीं होगा लील कहने लग गया प्रभू आप मेरी तपस्या मैं अनायाज रही कियेगे भृत से आप पसंद नहीं भगबान महादेव ने का इतने ही प्रसंद नहीं तुमने आज अनायास मेरे उपर बेल के पत्ते उल्टे चड़ाए हैं इसलिए युग युग अंतर तक जब तक मेरी पूजा होगी मेरे मस्तक पर उल्टे ही बेल पत्तर चड़ेते रहेंगे यह कारण है भगबान महादेव की मस्तक पर उल्टे बेल पत्तर चड़ाने का और भगबान महादेव तीसरा वरदान देने लग गए इतने प्रसंद हुए इतने प्रसंद हुए इतने प्रसंद हुए इतने प्रसंद हुए कि भगबान महादेव कहने लग गए जाओ मैं तु आकास में जो सब्त रिश्यों का तारा कहा जाता है वह सब्त तारा मंडल के रूप में भगवान ने इस भील को पुरुद्रोह को आश्रवा थी आगे चलुकर यही पुरुद्रोह के रूप में ब्रम्मा के गर्म से पकड होते हैं भील कहने लग गया प्रबूद मैं तो पापी मैंने इतना पाप कर्म किया है और पाप कर्म करने के नाते मुझे भोग तो भोगना पड़ेगा भगबान महादेव ने कहा देखो भीली निशन्देह तुमने इतना पाप किया और पाप का फल तो सबको भोगना पड़ता है इसलिए तुम अभी मुक्त तो नहीं होगे तुम्हें जन्म एक और लेना पड़ेगा तुम्हें एक और जन्म लेना पड़ेगा और जन्म लेने के साथ मैं तुम्हें आश्रवाद देता हूं कि तुम्हारा जन्म तो होगा भील गाते में ही जन्म होगा लेकिन मेरी क्रिपा से तुम ऐसे भील बनोगे, ऐसे भील बनोगे, ऐसे भील बनोगे, कि तुम्हें भगवान को नहीं बुलाना होगा, भगवान तुम्हारे दरवाजे आएंगे, और सत्य युग के बाद त्रेता युग लगा, वह निशाद राज के रूप में भगवान पिटाम चिंद्रजी का मित्र हो गया पुलि राजराम चिंद्र भगवाद ने की जयां इस लिए शिवरात्री का जब्धी आप बरत करें नियम नाएं यह जो गथ्त की कथा मैं ने बताई याद रहे कि स्मरण करें न याद रहे तो दुबारा सुने और अब शिवरात्री आने वाली है इसलिए शिवरात्री को जब भगवान का विशेक करें संध्या के समय शिव मंदिर में बैट करके इस कथा को कहें दो तीन लोग हैं तो ये कहें और सुने या केवल आप कहें आप सुने जब तक इस व्रत को नहीं कथा को नहीं सुना जाता है तब तक शिवरात्री व्रत का फल प्राप्त नहीं होता है इसलिए शिवरात्री में यह कथा अवश्य सुननी चाहिए है